अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं TheDebate. बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में पांच चरण के चुनाव हो चुके हैं और कुछ घंटे के बाद छठवें चरण के वोट भी यूपी में पड़ जाएंगे। पर भाई साहब, सवाल अभी वही है कि UTTAR PRADESH में सरकार किसकी बनेगी, UTTAR PRADESH की हुकूमत पर नियंत्रण किसका होने वाला है और UTTAR PRADESH की जनता ने तय क्या किया है। अब जब हम छठवें चरण की तरफ बढ़ रहे हैं तो तराई बेल्ट में बलरामपुर से शुरू हुआ यह इलाका अंबेडकर नगर होते हुए, बस्ती होते हुए, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर होते हुए, गोरखपुर, देवरिया से होते हुए बलिया तक जाता है। बेसिकली आप इसको मान सकते हैं कि ये नेपाल बॉर्डर से लगा हुआ इलाका है जहां पर चुनाव होने जा रहा है। क्या तय किया यहाँ की जनता ने और ये छठवें चरण का चुनाव क्या तय करने वाला है? सत्तावन सीटों पर वोटिंग है और अब पांच चरण हो चुके हैं, 293 सीट्स पर वोटिंग हो चुकी है। ये वाला चरण ये तय कर देगा कि किसके पास UTTAR PRADESH की सत्ता जाने वाली है। तो ये चुनाव बहुत ही दिलचस्प है। ये चरण हम पांच की समीक्षा करेंगे और छठवें पर बात करेंगे। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH का चुनाव बहुत ही दिलचस्प मोड़ की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है और अब जब मैं इस वक्त आपसे बात कर रहा हूं, चुनाव बहुत ही जबरदस्त तरीके से सभी राजनीतिक दल लड़ रहे हैं, विशेष तौर पर एनडीए का अलायंस जो बीजेपी के नेतृत्व में है और सोशलिस्ट अलायंस जो समाजवादी पार्टी के नेतृत्व में है। तो आखिर जनता का मूड क्या है, जनता ने क्या तय किया है, पब्लिक क्या चाहती है, जनता के मन में क्या चल रहा है और वो कौन से मुद्दे हैं जिनके आधार पर जनता वोट कर रही है और राजनीतिक दलों को क्या जनता का मिजाज पता चल पा रहा है, हम इस पर आज बात करेंगे। बात करने से पहले मैं कुछ आंकड़ों पर आपसे बात करना चाहता हूं, कुछ वोटिंग पैटर्न पर आपसे बात करना चाहता हूं, मतदाताओं के वोट देने के तरीके पर बात करना चाहता हूं। क्या कारण है कि शहरों में इस पर अध्ययन भी होना चाहिए। मेरा बहुत स्पष्ट मत है कि जो भी राजनीतिक शास्त्र के विद्यार्थी हों या राजनीति में दिलचस्पी रखते हों, मैं उनको आमंत्रित करता हूं इस पर रिसर्च करें, इस पर शोध करें। शहर में इस बार पहले के मुकाबले वोट बहुत कम पड़ रहे हैं। कहीं कहीं तो आठ परसेंट, कहीं चार परसेंट, कहीं पांच परसेंट और किसी किसी चरण में तो छह छह परसेंट वोट शहर में कम हो रहे हैं। गांव देहात में वोटिंग ज्यादा है। पिछली बार 2017 के मुकाबले भी ज्यादा है और इस बार शहरों के मुकाबले भी अधिक है।
इसको डिकोड करने की जरूरत है कि क्यों, कारण क्या है। शहरी मतदाता यानी जो नगरीय मतदाता, अर्बन वोटर है, उसकी रुचि वोट डालने में कम क्यों होती जा रही है, यह हमारे लिए गंभीर चिंता का विषय है। मैं उदाहरण के साथ आपसे बात करना चाहता हूं। प्रयागराज उत्तर, प्रयागराज का सबसे पढ़ा हुआ पढ़ा लिखा इलाका, यूनिवर्सिटी आती है उधर, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, और सबसे पढ़े लिखे लोगों का ये क्षेत्र है। इसको हम पहले इलाहाबाद उत्तरी के नाम से जानते थे, अब ये प्रयागराज उत्तरी है। क्या आप यकीन करेंगे कि वहां महज 39% पोलिंग हुई है, 39% वोट सिर्फ पड़े। कितना? 39%। घनघोर शहर, पढ़े लिखों का शहर, अभिजात्य वर्ग का शहर, प्रोफेसर, स्टूडेंट्स, डॉक्टर्स का शहर, इलाका, वोट कितना पड़ा? 39%। क्यों? क्या इनकी रुचि कम हो गई है, या ये लोकतांत्रिक व्यवस्था में जो कुछ भी अभी चल रहा है उसमें इनको कोई मतलब नहीं है, कोई लेना देना नहीं है? क्या वोटिंग का दिन इनके लिए छुट्टी का दिन है? वोट डालने शहर के लोग कम क्यों आ रहे हैं? या जो वर्तमान में चल रहा है उसमें उनकी रुचि नहीं है, या फिर वो व्यवस्था से नाराज हैं, या तो फिर यथास्थिति चाहते हैं। और क्या कारण हो सकता है? दूसरी तरफ गांव देहात चलिए, मैं उदाहरण देना चाहता हूं पिछले कल की हुई वोटिंग का। बाराबंकी जनपद में एक ग्रामीण विधानसभा सीट है, उसका नाम है कुर्सी। कुर्सी नाम ही है उस सीट का, लखनऊ और बाराबंकी के बीच में पड़ता है। क्या आपको पता है वहां वोटिंग कितनी हुई है? 71%, 71%। और प्रयागराज उत्तरी में कितनी हुई थी? 39%, 39%। ये तो मैं आपको दो उदाहरण दे रहा हूं, मेरे पास पूरी रिसर्च रिपोर्ट है जो ये बताती है कि शहरों में वोटिंग बहुत कम हो रही है और ये हमारे लिए चिंता का विषय, डेमोक्रेटिक प्रोसेस में चिंता का विषय है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में आपका एक वोट बहुत कीमती होता है और लोकतंत्र के इस महोत्सव में आपका पार्टिसिपेंट होना बेहद ज़रूरी है। आप वोट किसको देते हैं किसको नहीं देते, इट डजेंट मैटर, ये मायने नहीं रखता है। मायने ये रखता है कि आपको डेमोक्रेटिक सिस्टम पर बिलीव है, इसलिए आपको वोट डालने जरूर निकलना चाहिए। यह हक है आपका, संविधान से आपको यह हक मिला है। लेकिन हम क्या कारण है कि वोट नहीं डालने जा रहे हैं? ये देश के प्रति भी ठीक नहीं है बहनों भाइयों। वोट किसको जाता है किसको नहीं जाता है ये अलग विषय हो सकता है, इस पर बहस हो सकती है, लेकिन शहरी मतदाता वोट डालने क्यों नहीं आ रहा है? वोट डाल भी रहा है तो कम क्यों है?
क्या इलेक्शन कमीशन ने इसके लिए कोई स्पेशल एफर्ट्स किए, नहीं किए? जिले में कोई एफर्ट हो रहे, नहीं हो रहे हैं? और ये पन्ना प्रमुख लोग क्या कर रहे थे? दूसरी पार्टियों के जो बूथ एजेंट हैं ये क्या कर रहे हैं? वोट निकाल के बूथ तक क्यों नहीं पहुंचा रहे? जबकि देहात में, गांव में कोई किसी को बुलाने भी नहीं जाता, लेकिन लाइन है कि टूटती नहीं। और शहर में है कि दोपहर के बाद सन्नाटा है। हमें इसके बारे में विचार करना होगा, बात करनी होगी। शहर में वोट कम, गांव देहात में ज्यादा, मतदाताओं का आचरण क्या है? पहले पिछले पांच की समीक्षा और छठवें चरण पर हम बात करेंगे। कुछ बयान सुने आप।
कि पूर्वांचल कैसे आगे बढ़ रहा है। पूर्वांचल को जात पात में उलझाकर ये घोर परिवारवादी खुद यूपी का विकास रोकना चाहते हैं।
पेशेवर दंगाई, पेशेवर माफिया, धमकीबाज, व्यापारियों का शोषण करने वाले, दंगा करने वाले, आतंकवाद का खुले समर्थन करने वाले लोग समाजवादी पार्टी की सूची में स्थान पाते हैं।
पांच साल से इंतजार कर रहे हो, नौकरी मिली, रोजगार मिला, और पांच साल तो नहीं इंतजार करोगे। बाबा जी ने तो कहा कि सबको नौकरी दे दी। उनके बड़े बड़े विज्ञापन आए हैं जिसमें है कि सबको नौकरी दे दी, लाखों नौकरी दे दी।
सपा मुखिया श्री अखिलेश यादव को भी ये एहसास था कि वे आजमगढ़ लोकसभा की सीट से बीएसपी के साथ गठबंधन करके ही ये चुनाव जीत पाए हैं, लेकिन अब ये गठबंधन खत्म हो चुका है।
पांच सालों से 12 लाख सरकारी पद खाली पड़े हैं और योगी आदित्यनाथ जी और मोदी जी जो आपके सामने खड़े होकर बड़े-बड़े वादे करते हैं, उन्होंने ये 12 लाख पद नहीं भरे।